आज हम आप लोगों को पढ़ा रहे हैं सामान्य प्रसव के दौरान देखभाल, केयर ड्यूरिंग नॉर्मल लेबर, जिसमें हम आप लोग पढ़ाएँगे जन्म के तुरंत बाद नवजात की देखभाल किस तरह से करें, इसके बारे में immediate care of the newborn. जन्म के बच्चे के जन्म के तुरंत बाद किस तरह से देखभाल करनी चाहिए, इसके बारे में देखिए। सुखाना एवं लपेटना। जन्म के तुरंत बाद नवजात शिशु को एक स्वच्छ तथा शुष्क कपड़े से साफ करके तथा ढक कर माँ के पेट पर रख देना चाहिए। बच्चे के जन्म के बाद, जन्म के तुरंत बाद जो उसे स्वच्छ साफ सुथरे कपड़े में लपेट करके माँ के पेट पर रखना चाहिए। नवजात के श्वसन मार्ग को साफ करना। नवजात के श्वसन मार्ग में श्लेष्मा, एमनियोटिक द्रव, मेकोनियम आदि की उपस्थिति के कारण श्वसन में बाधा हो जाती है। नवजात शिशु के जन्म के बाद श्वसन मार्ग में सांस लेने में श्लेष्मा, एमनियोटिक द्रव, मेकोनियम आदि की उपस्थिति के कारण जो है सांस लेने में बाधा होती है, सांस लेने में कठिनाई होती है। अतः रबर या प्लास्टिक से निर्मित म्यूकस एक्सट्रैक्टर के द्वारा चूसण कर इन्हें बाहर निकाल देना चाहिए। म्यूकस एक्सट्रैक्टर के द्वारा नवजात शिशु के मुंह से इन सभी पदार्थों को बाहर निकाल देना चाहिए। नेक्स्ट देखिए अपगार स्कोरिंग। अपगार स्कोरिंग प्रणाली वर्ष उन्नीस सौ बावन में डॉक्टर वर्जीनिया अपगार द्वारा विकसित किया गया था। यह परीक्षण नवजात के जन्म के एक मिनट बाद तथा पाँच मिनट बाद किया जाता है। परीक्षण जो है नवजात शिशु के जन्म के एक मिनट बाद या पाँच मिनट बाद जो है किया जाता है।
नाभिनाल को बांधना तथा काटना।
नाभिनाल को काटने से पहले दो स्थानों पर बांधना चाहिए। पहला बांध नवजात की नाभि से लगभग 25 सेंटीमीटर की दूरी पर बांधना चाहिए। पहला जो धागा लगाना चाहिए, पहला जो बांध लगाना चाहिए वह नवजात शिशु के नाभि से लगभग 25 सेंटीमीटर की दूरी पर बांधना चाहिए, जबकि दूसरा बंधन लगभग 5 सेंटीमीटर पहले से लगभग 5 सेंटीमीटर की दूरी पर लगाना चाहिए। इसके पश्चात नाभिनाल को दोनों बंधनों के बीच से काट देना चाहिए। इसके बाद पहला बंधन जो है नाभिनाल से 25 सेंटीमीटर की दूरी पर और दूसरा जो है न पहले बंधन से 5 सेंटीमीटर की दूरी पर लगाना चाहिए। इसके बाद जो है नाभिनाल को जो बीचों बीच काटना चाहिए। ये इसकी कटिंग नाभिनाल से लगभग 5 सेंटीमीटर अर्थात 2 इंच की दूरी पर की जानी चाहिए। इसकी कटिंग, नाभिनाल की कटिंग जो करनी चाहिए वह बच्चे के नाभिनाल से लगभग पाँच सेंटीमीटर की दूरी पर, दो इंच की दूरी पर करनी चाहिए। काटने के बाद नाभिनाल का परीक्षण कराना चाहिए। का बच्चे का नाभिनाल काटने के बाद, उसके नाल को काटने के बाद, गर्भ के बच्चे के गर्भ नाल को काटने के बाद उसका परीक्षण कराना चाहिए। इसमें तीन या तीन रक्त वाहिनियाँ उपस्थित होनी चाहिए। बच्चे के गर्भनाल में तीन रक्त वाहिनियाँ उपस्थित होनी चाहिए। इनसे किसी भी प्रकार का रक्तस्राव नहीं होना चाहिए। किसी प्रकार का कोई रक्तस्राव नहीं होना चाहिए। परीक्षण के बाद इस पर गाज पीस द्वारा ड्रेसिंग कर देनी चाहिए। ट्रीटमेंट परीक्षण कराने के बाद इस पे जो है गाज पीस द्वारा ड्रेसिंग कर देनी चाहिए। नेक्स्ट, नवजात में असामान्यता एबनॉर्मलिटीज का पता लगाना। नवजात शिशु में जो है असामान्यता का पता लगाना। नवजात में किसी बड़ी असामान्यता का पता लगाने के लिए उसका तुरंत निरीक्षण कर लेना चाहिए। तुरंत जो है परीक्षण कर लेनी चाहिए, जांच कर लेनी चाहिए कि उसे किसी प्रकार की कोई असामान्यता, कोई एबनॉर्मलिटीज नहीं है। नवजात शिशु में किसी प्रकार की कोई एबनॉर्मलिटीज नहीं है, इसका जो है तुरंत निरीक्षण कर लेना चाहिए। नवजात की पहचान हेतु तो उसकी दोनों कलाइयों पर पहचान आइडेंटिफिकेशन टैग बाँध देना चाहिए। नवजात शिशु की पहचान करने के लिए उसके दोनों कलाइयों पर जो है आइडेंटिफिकेशन टैग जो है बाँध देना चाहिए। नवजात की पलकें एक बार पुनः सेलाइन घोल से साफ कर लेनी चाहिए तथा ऑप्थेल्मिया
नियोनेटोरम।
से बचाव हेतु नवजात शिशु की पलकें पलक को एक बार जो है सेलाइन के घोल से साफ कर देना चाहिए तथा ऑप्थो ऑप्थेल्मिया नियोनेटोरम से बचाव हेतु सिल्वर नाइट्रेट या टेट्रासाइक्लिन मलहम डालनी चाहिए। बच्चे नवजात शिशु में ऑप्थेल्मिया नियोनेटोरम से बचाव हेतु उसमें जो है सिल्वर नाइट्रेट सिल्वर नाइट्रेट या टेट्रासाइक्लिन मलहम डालनी चाहिए। नवजात में हाइपोथर्मिया होने की संभावना अधिक होती है। नवजात शिशु में नव जन्म जन्मे शिशु में जो है हाइतो हाइपोथर्मिया होने की जो संभावना होती है वह अधिक होती है। अतः उसे जन्म के तुरंत बाद गर्म तौलिया अथवा कंबल में लपेट देना चाहिए। इसलिए उसको उसके बचाव के हाइपोथर्मिया से बचाव के लिए उसे जन्म के तुरंत बाद गर्म गर्म तौलिया और कंबल में ढककर ले लेना चाहिए। कमरे का जो टेम्परेचर होना चाहिए वो 25 सेंटीमीटर से 25 डिग्री से 28 डिग्री सेल्सियस के मध्य रखना चाहिए। नवजात शिशु के ज, के जो कमरे का टेम्परेचर होना चाहिए वह 25 डिग्री सेल्सियस सेल्सियस से 28 डिग्री सेल्सियस के मध्य रखना चाहिए।
नवजात को अनावश्यक खुला नहीं रखना चाहिए। यहाँ तक हो सके शिशु को माँ के शरीर से चिपका कर रखना चाहिए। नवजात शिशु को हाइपोथर्मिया से बचाव के लिए उसे खुला नहीं रखना चाहिए, उसे माँ के शरीर से चिपका करके रखना चाहिए। शिशु को जितनी जल्दी संभव हो उतनी जल्दी स्तनपान शुरू कर करें। शिशु को जितनी जल्दी संभव हो सके उतनी जल्दी माँ का स्तनपान कराना चाहिए, माँ का दूध पिलाना चाहिए। हाल में एक घंटे के अंदर, एक घंटे के अंदर स्तनपान शुरू कर देना चाहिए। माँ को अपने बच्चे को जो है एक।
Thank you. I love you.